Hello friends, स्वागत है आपका आपके चैनल Carewell pharma में। तो आज हम, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Body System. जी फ्रेंड्स, हमने कल Hap फर्स्ट में हमने लेक्चर वन देखा था, जिसमें हमने एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी को देखा था और हमने Human_Body के स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइजेशन को देखा था। तो अब हम आज देखने वाले हैं Human_Body की Body System के बारे में कि बॉडी के अंदर कितने सिस्टम होते हैं और वो कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं, उनके फंक्शन क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप बहुत ही ध्यान से ये वीडियो देखते रहें, इसके बाद आप कभी नहीं भूलेंगे कि आपकी बॉडी में कितने सिस्टम होते हैं और वो उनके क्या-क्या नाम होते हैं। आज मैं आपको ऐसे बताने वाला हूँ कि अगर कोई भी पूछ ले कि इलेवन सिस्टम है तो उनको आप नाम गिनाओ, तो तुरंत आप उन्हीं को देख के उन ग्यारह सिस्टम के नाम बता देंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो आज हम देखने वाले हैं, पहला हमारा है जो नर्वस सिस्टम। तो अब हम सबसे पहले एक इजी चीज़ आपको बताते हैं कि आपको ये याद कैसे रखनी है। तो आप क्या कीजिए, एज्यूम कीजिए आप अपनी बॉडी को, लेट जैसे मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल के रूप में बना लिया है फ्रेंड, डायग्राम ज़्यादा अच्छा नहीं है लेकिन समझने के लिए काफ़ी है। तो अगर आप अपनी बॉडी को ऊपर से देखें, एक बार नोटिस कीजिए, या आप अपनी बॉडी को एज्यूम कीजिए लेट। तो अब क्या है, हमारे सबसे ऊपर हमारे यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं ब्रेन और न्यूरॉन्स। अब वो क्या काम करते हैं, मतलब हमारी बॉडी को कंट्रोल करते हैं। और ब्रेन्स, न्यूरॉन्स ये सब हमारे किसके अंदर आते हैं, नर्वस सिस्टम के अंदर आते हैं। तो हमारा जो फ्रेंड पहला सिस्टम है वो हमारा नर्वस सिस्टम, और वो हमारे सबसे ऊपर यहाँ पे प्रेजेंट होता है। इजी है, आपको बस इसी से याद रखना है कि जब भी आपको कुछ याद करना हो आप अपनी बॉडी को देखें ऊपर से कि हाँ यहाँ नर्वस सिस्टम है, इससे आपको नर्वस सिस्टम याद आ जाएगा। अब आप थोड़ा अगर नीचे आते हैं तो आपको क्या मिलता है, यहाँ पे स्किन मिलेगी आपकी, थोड़ी आई, नोज, ये ये सब आते हैं। तो ये सब हमारे किसके अंदर आते हैं, इंटेगुमेंट्री सिस्टम के अंदर। फ्रेंड्स, आपको ये नोट्स भी प्रोवाइड हो जाएंगे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे, अगर आप उसमें ज्वाइन नहीं हैं तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ जाके ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पे आपको सारे नोट्स मिलते रहेंगे और अपडेट भी मिलती रहेंगी। तो हमारा यहाँ पे अगर आप देखें स्किन, नोज़ है और ये हमारी स्किन है, ये सब क्या है हमारे इंटेगुमेंट्री सिस्टम के अंदर आते हैं। इसको एक्सोक्राइन सिस्टम में भी आते हैं ये, क्योंकि एक्सोक्राइन सिस्टम हमारे क्या होते हैं, जो मतलब डक्ट के द्वारा जुड़े होते हैं और ये भी कुछ ना कुछ रिलीज करते हैं। जैसे हमारे स्वेट ग्लैंड हो गए, तो स्वेट ग्लैंड क्या करते हैं, हमारी स्किन से स्वेटिंग करते हैं, मतलब पसीने को बाहर निकालते हैं, तो वो हमारे एक्सोक्राइन के अंदर आते हैं, इंटेगुमेंट। इससे आपको यहाँ पे याद रहेगी कि ये किसमें, इंटेगुमेंट्री सिस्टम हमारा दूसरा सिस्टम है। अब फ्रेंड्स हम अगर थोड़ा नीचे आएँ तो यहाँ पे हम देखते हैं ये हमारे ट्रैकिया है, उसके बाद यहाँ पे हमारे लंग्स आ रहे हैं। अब ये हमारे जब लंग्स वगैरह हैं तो ये सब किसके अंदर आते हैं, ये हमारी रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं, इसलिए ये सब हमारे किसके अंदर आते हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर। तो हमारा तीसरा सिस्टम है रेस्पिरेटरी सिस्टम, और इसका फंक्शन भी आपको याद हो गया होगा कि ये क्या करते हैं, हमारी रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं, जिससे हम क्या लेते हैं, ऑक्सीजन को अपने बॉडी के अंदर हम इंटेक कर रहे हैं माउथ के द्वारा, नोज़ के द्वारा और माउथ दोनों के द्वारा, और हम कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर एक्सक्रीट कर देते हैं।
तो ये हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में आते हैं। अब अगर हम एक बार गौर करें तो रेस्पिरेटरी सिस्टम के जो लंग्स हैं उन्हीं के यहाँ पे वन थर्ड पे हमारा क्या होता है, हार्ट प्रेजेंट होता है। अब हार्ट का काम क्या होता है कि ये ब्लड को यहाँ से लेता है लंग्स से ऑक्सीजनेट करके और पूरी बॉडी में सर्कुलेट कर देता है, फिर वापस लंग्स में आ जाता है, फिर ऑक्सीजनेटेड होता है, फिर पूरी बॉडी में सर्कुलेट कर देता है। मतलब हम यहाँ पे फिर पढ़ते हैं लंग्स के बारे में, और लंग्स के बारे में जो हम स्टडी करते हैं उसको हम कार्डियोवास्कुलर सिस्टम बोलते हैं और इसको हम सर्कुलेटरी सिस्टम के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पे आप देखिए पूरे प्रोवाइड हैं, ये केवल मैं रफ डायग्राम लिया है आपको समझाने के लिए। बाकी कार्डियोवास्कुलर सिस्टम हमारा चौथा सिस्टम, और इसको हम सर्कुलेटरी सिस्टम भी बोलते हैं क्योंकि ये क्या करता है, हमारी पूरे बॉडी में ब्लड को सर्कुलेट करने में हेल्प करता है। फ्रेंड्स अब हम थोड़ा अगर नीचे जाएँ तो यहाँ से हमारी ईसोफेगस के द्वारा यहाँ हमारा स्टमक होता है, उसके बाद हमारे यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन दोनों होते हैं। तो अब स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन क्या वर्क करते हैं, ये हमारे ह्यूमन डाइजेशन में बहुत हेल्प करते हैं। जो हम फूड इंटेक कर रहे हैं उससे ये हमको क्या कर रहे हैं, डाइजेस्ट कर रहे हैं, न्यूट्रिशेंट एब्जॉर्ब करने में भी बहुत हेल्पफुल है। तो अब ये सब हमारा किस में आता है, डाइजेस्टिव सिस्टम में आता है। तो फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे पांचवा सिस्टम भी हमको याद हो चुका है, डाइजेस्टिव सिस्टम। आप अपनी बॉडी को सिर्फ देखते जाना है, ऊपर से स्कैन करते जाएं। यहाँ पे नर्वस सिस्टम, फिर इंटेगुमेंट्री सिस्टम क्योंकि हमारी स्किन वगैरह आ गई, फिर यहाँ पे हमारे लंग्स वगैरह आए हैं तो आप यहाँ पे रेस्पिरेटरी सिस्टम देखेंगे। फिर लंग्स के बीच में हमारा हार्ट होता है जिससे हम कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, फिर हार्ट के नीचे हमारे यहाँ पे आ जाते हैं हमारे स्टमक आते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में आते हैं। अब अगर हम इनके साइड पे यहाँ नीचे देखें तो यहाँ पे हमारी दो किडनियाँ होती हैं। तो किडनी क्या वर्क करती हैं, ये हमारे ब्लड जो यहाँ से आया उसको फ़िल्टर करने का काम करती हैं। फिल्टर और किडनी को रीनल भी बोलते हैं, इसलिए हम इसका हमारा यहाँ पे आ जाता है यूरिनरी सिस्टम और इसको हम साथ के साथ रीनल सिस्टम भी बोलते हैं। फ्रेंड्स ये देखिए सिक्स हमारा हो गया यूरिनरी सिस्टम, रीनल सिस्टम, ये भी आपको याद रहेगा, बस आप ऊपर से स्कैन करते चले जाना है। अब हमारे नेक्स्ट यहाँ पे हमारे रेस्पायर रिप्रोडक्टिव सिस्टम होते हैं, जो क्या करते हैं, the reproductive organ required for the production of offspring, मतलब हमारी नेक्स्ट जनरेशन को प्रोड्यूस करने में बहुत हेल्पफुल है, इन्हीं के द्वारा होती है। तो हमारे यहाँ पे हम स्टडी करते हैं सेवन्थ में रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ये भी आपको याद रहेगा। इसके बाद हम अगर नीचे जाएँ तो हमारे यहाँ पे लेग्स होते हैं, तो सबसे ज़्यादा मसल्स कहाँ होती है, यहीं पे प्रेजेंट होती है। अब अगर हम मसल्स से देखें कि मसल्स क्या काम करती हैं, हमारी मूवमेंट में बहुत हेल्पफुल करती हैं, क्योंकि ये क्या करती हैं, थोड़ा स्ट्रेच होती हैं आगे पीछे, जिससे हमारी बॉडी मूव करती है। तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे मस्कुलर सिस्टम के बारे में। आठवां हमारा मस्कुलर सिस्टम हो गया, इसके बारे में आप पढ़ते हैं। अब अगर आप देखें कि मसल्स हैं तो मसल्स के नीचे क्या होती हैं, हमारी बोन्स होती हैं।
अब बोन्स क्या क्या करती हैं? Bones maintain the structure of body and its organ and give protection. मतलब बोन्स का काम होता है कि ये अपनी बॉडी के स्ट्रक्चर को मेंटेन करती हैं। कैसे? अब अगर अगर बोन नहीं होंगी तो मसल्स भी टिक नहीं पाएंगे, मसल्स भी क्या होंगी, नीचे गिर जाएंगे। मतलब बोन्स हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक तो बॉडी को स्ट्रक्चर देने में, दूसरा उसको मेंटेन करने में कि बॉडी का कैसा स्ट्रक्चर बनेगा। अगर इसकी किसी की हड्डियाँ लंबी होती हैं, यहाँ पे थोड़ी निकली होती हैं, कभी-कभी देखा होगा आपने, तो उसके मसल्स भी उतना ही ज़्यादा हो जाता है, पैर भी उतने ज़्यादा लंबे होते हैं। तो वो हड्डियों पे डिपेंड करता है। और किसी किसी का वेट ज़्यादा होता है तो वो भी हमारी हड्डियों पे डिपेंड करता है कि इसकी हड्डियाँ, सुना होगा आपने एक चीज़ कि कोई लंबा होता है ना तो उसका वेट ज़्यादा होता है, तो वो हड्डियों की वजह से ज़्यादा होता है। अब हमने यहाँ पे पढ़ लिया, हमारा स्केलेटन सिस्टम आ गया, जो मतलब क्या कर रहा है हमारा बोन बोन्स वगैरह होती हैं जो हमारे ऑर्गन मतलब इन सबको क्या करती हैं, प्रोटेक्ट करती हैं। जैसे हमारे यहाँ लंग्स हैं तो इनके ऊपर हमारी रिब्स केज बनी होती हैं पूरी। अब ये क्या करती हैं, हमारे लंग्स और हार्ट को प्रॉब्लम प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही हैं ऊपर से। अब हमने एक चीज़, अब ये हमारे यहाँ तक हो गए नौ सिस्टम। अब हमें दस और ग्यारह कैसे याद रखने हैं कि आपने देखा होगा हमारी पूरी बॉडी में ब्लड है, अगर आपकी उंगली पे भी कट जाता है तो भी आपके बॉडी से ब्लड निकलने लगता है। तो ब्लड का काम क्या होता है कि ब्लड के अंदर हमारे आरबीसी, ब्लड के अंदर हमारे होते हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट। तो डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट और डब्ल्यूबीसी में हमारे होते हैं निम्फ लिम्फोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स। ये क्या करते हैं, हमारे इम्यून सिस्टम को जनरेट करते हैं, जो हमें फॉरेन मटेरियल से हेल्प करते हैं, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। तो हम इसमें पढ़ते हैं इम्यून सिस्टम के बारे में दस, तो वो पूरी हमारी बॉडी में ही प्रेजेंट होता है ब्लड के रूप में। अब क्या होता है कि आपने अगर कभी देखा हो गौर से कोई डायग्राम जिसमें हम बहुत सारी नसें देखते हैं, वीन्स देखते हैं, तो ब्लड वेसल जो होती हैं आर्टियल्स, उनके साथ में एक होती है ब्लू वाली, वो हमारी वीन्स आ जाती है। फिर साथ में एक और वेसल्स होती है जिसको हम लिम्फेटिक वेसल्स बोलते हैं। ये क्या करती हैं, लिम्फ कैरी करती हैं। तो लिम्फ क्या चीज़ होती है, ये भी मतलब एक प्रोटेक्शन ही हमारी बॉडी को देती है, जो हमारे ब्लड से ही छन कर, मतलब आप कह सकते हैं कि जैसे छन छन के उसमें से थोड़ा थोड़ा ये उसमें नीचे आती रहती हैं वेसल्स में, और ये हमारा लिम्फ बनता है। मतलब हमारा ब्लड से ही लिम्फेटिक वेसल्स लिम्फ बनता है, और ये भी हमारा प्रोटेक्शन में हेल्प करता है। अब हमारा आखिरी जो है इलेवेंथ है सिस्टम, वो हमारा है एंडोक्राइन सिस्टम। आपको यहाँ तक नौ याद हो गए हैं। इसके बाद आपको सिर्फ दो सिस्टम और याद करने हैं, वो पूरी बॉडी को आप देखने हैं एक बार यहाँ तक स्केलेटन सिस्टम के बाद कि हमारी पूरी बॉडी में ब्रेन होता है, उसने क्या करना है, इम्यून सिस्टम जनरेट कर रहा है, और उसी से हमारा लिम्फेटिक सिस्टम भी बनता है। फिर हमारा एंडोक्राइन सिस्टम आखिरी है, ये क्या करता है, हार्मोन रिलीज करता है जो हमारे ब्लड में मिलके और क्या करते हैं, ये हमारे स्कैन पूरी बॉडी में मतलब हार्मोन को पहुँचाते हैं, जो अपना वर्क काम करते हैं। एग्जाम्पल ले लिए, अगर हम ये हमारी पूरी बॉडी में होते हैं, जैसे यहाँ पे हमारे पीनियल ग्लैंड है, हाइपोथैलेमस वगैरह ऐसे जो साथ में होते हैं पीनियल ग्लैंड, यहाँ पे हमारा थायराइड ग्लैंड है, और भी होते हैं हमारे यहाँ पे पेनक्रियाज हैं। तो हम एक एग्जांपल समझते हैं कि लेट कीजिए यहाँ थायराइड ग्लैंड है जो हमारा, वो क्या करता है, हमारा T three and T four एक हार्मोन को जनरेट करता है। वो हार्मोन क्या करता है, हमें ग्रोथ हार्मोन भी बोलते हैं, जो हमारी ग्रोथ में हेल्प करता है, हेल्प इन ग्रोथ। तो हमारे एंडोक्राइन सिस्टम भी होते हैं, वो बहुत हेल्पफुल हैं। तो ये इस तरह से आप अपने ये ग्यारह सिस्टम को याद रख सकते हैं और इनके विद फंक्शन कि आपको आप बॉडी को ही देख लें तो आप यहाँ पे देखेंगे हार्ट पंपिंग कर रहा है ब्लड को, लंग्स हमारे रेस्पिरेशन में हेल्प कर रहे हैं। तो इससे ये पूरे के पूरे ग्यारह सिस्टम आपको याद भी रहेंगे। ईजी है फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को ये समझ आया होगा और आप लोग ये भूलेंगे नहीं। आज मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, जिसमें हम इसके आगे के लेक्चर को देखेंगे Hap फर्स्ट सीरीज में। तब तक के लिए thank you, take care, bye bye. Please like, share and subscribe.